तो फिर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वियतनाम बंबू स्टिक की काली सच्चाई के बारे में। जैसा कि आप जानते होंगे वियतनाम बंबू स्टिक, तो इसके बारे में काफ़ी सारे लोगों के अलग अलग क्वेश्चन से इंक्वायरीज हैं, तो इसके बारे में जो है आज इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि कितना हद तक आपको जो है वियतनाम बैम्बू यूज़ करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या इसके नुकसान है, अगरबत्ती बनाने पर इसका क्या इफेक्ट पड़ता है, कि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जिसके बारे में आज की इस वीडियो में जो है हम वियतनाम बंबू स्टिक के बारे में बात करेंगे। और ज़्यादातर इसके बारे में काफ़ी सारे लोगों को पता नहीं है वियतनाम बंबू स्टिक के बारे में। सो ये वीडियो आप पूरा ज़रूर देखिए और अंत तक देखिए, तभी आपको ये सारी चीज़ें समझ में आएगी कि हमें वियतनाम बंबू स्टिक यूज़ करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए और कितना यूज़ करना सही होगा या फिर नहीं होगा। सो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे से होंगे और मैं हूँ मनीष। टॉपिक में बात करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि Agarbatti business से रिलेटेड ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन मैं अपने चैनल पर देते रहता हूं जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। सो चैनल आप सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लीजिए कि क्या वियतनाम बैम्बू यूज़ करना हमारे लिए फ़ायदेमंद है या फिर नुकसान। तो इसके बारे में जो है बात करेंगे। जैसा कि आप जानते होंगे तो जो साइजेस होती हैं, पहले हम साइजेस के बारे में बात करते हैं। तो इनके दो तरीके के साइज़ जो है आते हैं, 1.2 mm एंड 1.3 mm, ये दो साइज़ों में मिलते हैं। जैसा कि चाइना भी इन्हीं दो साइज़ों में आता है और इंडियन मेड जो होता है वो भी हमारी इन्हीं दो साइज़ों में आता है। सो साइज़ जो है इनका भी वही सेम होता है जो बाकी जो स्टिक्स होती हैं उनके मुकाबले पे। और इसमें देखिए, जैसे मैं गांठ की बात कर रहा था तो इसमें ज़रा भी आपको गांठ देखने को नहीं मिलेगा। एक बैम्बू आपको मैं दिखाता हूँ, जैसे कि ये है, तो इसमें आप देख सकते हैं कि किसी भी प्रकार का कोई गांठ नहीं है और एकदम फिनिशिंग है, प्योर फाइन है। सो ये जो है इसकी कुछ अच्छाई है। अब इसके बात करते हैं बुराई की, मतलब इससे आपको जो है परेशानियां उठने वाली है या फिर होने वाली है जब इसे आप चलाने को तैयार करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि इसे कलर मैंने क्यों किया हुआ है। दरअसल इसका कलर करने का रीज़न जो है ये काफ़ी सारे लोगों को पता नहीं है, लेकिन ये मैं आपको बताता हूँ। कलर करने का सबसे बेसिक फंडा ये है कि ये बैम्बू स्टिक जो है अगर हम बिना कलर करें, जैसे हमारा ये बैम्बू स्टिक है जो कि नॉर्मल है, बैक से जो खुल के आया हुआ है वो है, अगर इसे मैं डायरेक्ट चलाऊँ मशीन में तो मशीन में चलाने पर तो ये अच्छी से चलेगी, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। जैसे हमारा स्टिक बन के निकलेगा, जो अगरबत्तियाँ बन के निकलेगी, उसमें काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स आ जाती है, उसमें क्रैक हो जाती है बीच से, और क्रैक होने के बाद आपकी जो स्टिक है पूरी तरीके से डैमेज हो जाएगी, मतलब उसका वियतनाम बैम्बू का कोई रीज़न ही नहीं बनता। सो उनके वजह से ये वियतनाम वाले ये दावा करते हैं कि अगर हमारी बैम्बू स्टिक को आप पानी में पाँच या दस मिनट डुबा के रखें तो इसमें ये प्रॉब्लम नहीं आएगी, ऐसा उनका कहना है। और काफ़ी सारे लोग जो है इसे डायरेक्ट कलर में ही डुबा देते हैं ताकि पानी में और दोबारा डुबाने की ज़रूरत ना पड़े।
और इसको डुबाने का रीज़न ये होता है, जो बैम्बू में एब्जॉर्ब जो क्षमता होती है, मतलब सोखने की जो क्षमता होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, जो कि अगर आप बिना पानी में डुबाए अगर चलाएंगे तो इसमें जो फटने का रीज़न मैंने आपको बताया है, तो इसका सबसे पहले कारण ये फर्टिलाइज़र नहीं होता। मतलब इसमें जो है, जैसे कि चाइना बैम्बू में आप देखे होंगे तो इसमें मोम का जो है आपको आ, क्या बोल सकते हैं उसको, फिनिशिंग के लिए मोम का जो है इसमें फर्टिलाइज़र इस्तेमाल किया जाता है, जो कि वियतनाम बैम्बू में बिल्कुल नहीं होता। वो मोम की तरह होता है। उसके बारे में ज़्यादा मुझे जानकारियाँ नहीं है, लेकिन आप कभी भी बैग खोल के आप देखिएगा तो आपको एक मोम का टुकड़ा आपको कहीं ना कहीं बैग के अंदर देखने को मिलेगा, जो कि ये दर्शाता है कि वो बैम्बू जो है फर्टिलाइज़र किया जाता है, मतलब उसको फिनिशिंग की जाती है, पॉलिशिंग की जाती है चाइना बंबू स्टिक को। लेकिन उसी केस में वियतनाम में ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, ना ही इसको फिनिशिंग उतनी खास होती है, और दूसरी चीज़ इसमें पॉलिशिंग बिल्कुल भी नहीं की जाती वियतनाम बंबू स्टिक को। और इसमें जो एब्जॉर्बिंग क्षमता होती है, मतलब पानी सोखने की जो क्षमता होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से आपका बैम्बू जो है बीच से दरारें आ जाती हैं अगर आप बिना इसे पानी में डुबा के चलाएँ तो। तो ये सबसे बड़ी नुकसान है और इसके बारे में काफ़ी सारे लोगों को पता ही नहीं है। और इससे जो है एक बड़ी समस्या जो है वो मैं आपको बताता हूँ, जो कि आपको कोई नहीं बताएगा। जैसे कि आप कहीं डीलर्स में जाते हैं, वियतनाम बैम्बू आप पूछते हैं, फिर उनको वो बताते हैं कि ये ऐसा चलाइए वैसा चलाइए, आपका जो है चाइना से अच्छी क्वालिटी हम देंगे और अच्छे तरीके से ये चलेगा। लेकिन उनका दावा बहुत गलत है और कहने को अलग है, लेकिन जब हम इसे यूज़ करते हैं तो इसमें काफ़ी सारे जो है प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। सबसे पहले पानी में डुबाने के बाद जो आपको कोई नहीं बताएगा वो मैं आपको बताता हूँ। पानी में डुबाने के बाद क्या होता है, जैसे कि इसका थिकनेस 1.3 mm है, सो पानी में इसको 10 मिनट तक जो है डुबा के रखना पड़ता है, अदरवाइज़ ये चलाने के लायक है ही नहीं है। मैं मतलब अगर आप पानी में डुबा के नहीं चलाएंगे तो ये कचरा ही समझो इसको, क्योंकि स्टिक पूरी तरीके से फट जाएगी और फटने के बाद जो है आपकी बैम्बू, आपकी अगरबत्ती की कोई वैल्यू नहीं रहेगी, आपकी नुकसान ही नुकसान है उसमें। तो उसके कारण इसे डुबा के ही चलाया जाता है। और डुबाने से भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि ये 1.3 mm बंबू स्टिक है, सो पानी में डुबाने से क्या होता है, दो दस सेकंड तक, लगभग दस मिनट तक मिनिमम इसे पानी में डुबा के रखना होता है। तो पानी में डुबाने से क्या होता है, इसकी जो थिकनेस वैल्यू है, जो कि मोटाई जिसको हम बोलते हैं, थिकनेस आप समझ जाए समझ गए होंगे, जो कि मोटाई होती है, तो मोटाई इसकी काफ़ी हद तक बढ़ जाती है पानी सोखने की वजह से। अब ये पानी सोखने की जो सिस्टम है वो कैसे है क्या है वो उतना मेरे को मालूम नहीं है, लेकिन ये सच्चाई है कि अगर पानी में हम डुबा के चलाएं तो इसमें काफ़ी सारे परेशानियां उत्पन्न हो जाती हैं। अब देखा जाए तो हमारे फीडर में चलने के लायक 1.3 mm ही मानक मानी जाती है, मतलब सही मानी जाती है 1.3 mm। अगर हम इसे पानी में डुबा देते हैं, मैंने कलर में डुबाया या फिर पानी में डुबाया, दोनों को दोनों का मतलब सेम ही होता है। जैसे कि इसे हमने पानी से डुबा दिया तो इसकी एम एम साइज़ जो है काफ़ी बढ़ जाती है और फीडर में चलने के लायक काफ़ी प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि ये 1.3 mm से पानी सोखने के बाद 1.5 mm तक इसकी मोटाई हो जाती है, थिकनेस, जो कि आपके रॉकेट में प्रॉब्लम करेगी। ज़्यादातर ये प्रॉब्लम आपने फेस किया ही होगा, लेकिन काफ़ी सारे लोगों को इसके बारे में पता नहीं है। इसके लिए मैं ही आज ये बैठ के इसके बारे में आपको बता रहा हूँ। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। दूसरी चीज़ आप देखेंगे इसमें जो फिनिशिंग होती है वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाती है पानी में डुबाने के बाद। जो थोड़ा बहुत फिनिशिंग होता है, जो पॉलिशिंग होता है, थोड़ा बहुत 10 या 20 परसेंट वो पॉलिशिंग करते हैं, उसके बाद नहीं करते, तो वो पॉलिशिंग जो है पूरी तरीके से ख़त्म हो जाती है पानी में डालने के बाद। तो ये दूसरी बड़ी सबसे ज़्यादा समस्या है। अब इसको यूज़ करने का रीज़न क्या होता है कि ये थोड़ा सस्ता आता है। ये वियतनाम वाले जो है बहुत कम मिनिमम प्राइस में वहाँ से बेच रहे हैं, जिनके वजह से यहाँ से इंडिया जो भारत के लोग हैं उनको ये लगता है कि एक बम्बू स्टिक एक अच्छी क्वालिटी में बहुत ही अच्छी है और सस्ती रेंज में, मतलब कम कीमत पे बहुत ही अच्छी, ऐसा वो मानते हैं। लेकिन मेरे ख्याल से ये दरअसल बहुत बड़ा नुकसान है, क्योंकि अगर हम किसी चीज़ को सस्ते की वजह से ख़रीद लें तो हर सस्ता चीज़ जो है सही नहीं होता। उससे अच्छा तो आप Indian made bamboo stick use कर लो, वो ज़्यादा अच्छा होता है। लेकिन हर एक जगह पर जो है हमारा भारतीय भारत का जो बैम्बू स्टिक है वो अवेलेबल नहीं हो पाता, जिनके वजह से काफ़ी सारे लोग जो है वियतनाम बंबू स्टिक के ऊपर डाइवर्ट हो रहे हैं, जिससे हमें नुकसान ज़्यादातर होता है, वो ये चीज़ें हैं। अब इसकी थिकनेस बढ़ने की वजह से काफ़ी सारे वेस्टेज हो जाती हैं, मशीन में चलता नहीं है, फीडर में तो बिल्कुल नहीं चलेगा, क्योंकि ये मेरा ओपिनियन है और मैंने इसे चलाया है। मैंने कुछ सैंपल्स के लिए मंगाया था, तो कुछ सैंपल ये मैं आपको इसके बारे में बता रहा हूँ, जिसमें से कुछ बैम्बू स्टिक अभी भी मेरे पास पड़ी हुई, लेकिन मैं उसको चला ही नहीं पा रहा हूँ, किसी जगह पे लेके फेंक दिया हूँ। तो ये सारी प्रॉब्लम है वियतनाम बंबू स्टिक के ऊपर। सो आप अगर इसे यूज़ करना चाहते हैं तो सोच समझ के आप यूज़ कीजिए। सबसे पहले उनसे आप सैंपल मंगाइए। सैंपल मंगाने के बाद आपको जो जो तरीके बताते हैं पानी में डुबा के चलाने का और कुछ करने का, वो आप कीजिए। उसके बाद उसका रिज़ल्ट आप देखिए। आपको कहीं ना कहीं मशीन चलाने में परेशानियां होगी, अगरबत्ती बनाने में भी काफ़ी परेशानियां इसमें होती है। अब जो सच्चाई है वो मैं आपको बता चुका हूँ। आगे आपकी जिम्मेदारी है, चाहे आप यूज़ करें चाहे ना करें, वो आपके ऊपर है। लेकिन अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो पहले ट्रायल सैंपल लें, सैंपल में ही आप ट्राई करें, उसके बाद ही इसे यूज़ करें। सो, आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वियतनाम बंबू स्टिक के बारे में आपको काफ़ी सारी चीज़ें पता लग गई होगी। मिलते हैं अगले किसी नए टॉपिक में नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।